तो एक बार फेर से सौगात है आपका आपके चैनल बीसी आनि बॉलिवूड चलोगा में तो दोस्तो आज हम बात करने जा रहे हैं फाइटर्स मूवी के बारे में फाइटर्स मूवी जो की 2 अक्टूबर को रिलीज हो जाएगी दो अक्टूबर को रिलीज जहां ये मूवी होगी इस मूवी के बारे में शायद बहुत सारे लोग जानते होंगे और बहुत सारे लोग नहीं भी जानते होंगे कि इस मूवी में कौन-कौन से एक्टर्स जैसे हम इसमें सबसे पहले एक्टर की बात करें वहीं दूसी तरफ हम अगर टाइगर स्रॉप की बात करें तो स्टुडेंट आफ दे एर पाइट टू में भी हाली में हमें ने उन्हें देखा पाइट आफ देखने को मिलेगा और सांदार स्टॉरी भी देखने को मिली थी अब उसी के बाद अगर हम बात करें कि इस मुवी को जहां अगर हम प्रेड्यूसिंग की बात करें और रिटेंड बाई कौन कर रहा है आदित चोपडा हमने शायद उनकी लास्ट मुई रब ने बना दी जोड़ी देखी थी और दोनों ही रिटेंड जिसने की राइट किया है और जिसने डिरेक्ट किया है इस Rever Richtung मुवी को और यह दोनों मिल कर यह मुवी जलेकर जो आ रहे है यस राज बैनर के तले यह मुवी होगी और इस मुवी में आपको क्या लगता है जो कि दोनो एक्टर्स हैं बड़िया एक्टर्स फाइटर्स की भूमता मुवा मुवी का निभाते किस तरह से आपको दिखाई देंगे और वानी कपूर जिनके की अभी हाली में बॉलिवोड में इंट्री हुई है कुछ टाइम से बॉलिवोड में अच्छा खासा नाम कमाया हुए और इस मुवी को इस एक्टर्स का भी फाइदा मिलेगा और बहुत ही शांदार मुवी हो सकती है यह तो दोस्तो आपको क्या लगता है कि ये फाइटर्स मुवी सहरितिक रोशन एक बार फिर से बॉलिवोड में वापसी करेंगे या नहीं बहुत टाइम बाद फाइटर्स आपको बहुत ही अलग पैमाने पे आपको देखने को मिलेगी तो दोस्तो आपको क्या लगता है कि ये मुवी शांदार हो सकती है या नहीं या आप हमें कॉमेंट से बता सकते हैं और इस मुवी के जो एक्टर्स है वो शांदार है या नहीं और इस मुवी के डिरेक्टर शांदार है या नहीं तो दोस्तों आपको क्या लगी कमी ये आप हमें कॉमेंट से बता है और आपको क्या लगता है कि ये मुवी हिट होगी या flop ये भी आप हमें comment से बता सकते हैं और इसका collection कितना जा सकता है ये भी आप हमें comments में अंदाजे से बता सकते हैं तो दोस्तों हम से जुड़े रहने के लिए Bollywood चलो में subscribe का बटन दबाईए और जुड़े रहे हैं तो दोस्तों बाबाई